हाँ यही रास्ता है तेरा, तूने अब जाना है। हाँ यही सपना है तेरा, तूने पहचाना है, तुझे अब ये दिखाना है।
Ashok भाई के बारे में कुछ बोलना चाहूँगा। उनको Jewel of Gujarat से सम्मानित किया गया है। We trans company के वो चेयरमैन है। उनके दोनों बच्चे ने, एक ने we express जो एक्सप्रेस डिवीजन है वो संभाला है, और दूसरे ने वी लॉजिस जो लॉजिस्टिक्स और वेयर हाउसिंग डिवीजन वो संभाला है। Ashok भाई सोशली काफ़ी एक्टिव है, ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के हेड रहे हैं, अ, जीतो के करंट, अ, एपेक्स में वाइस प्रेसिडेंट है, काफ़ी संस्थाओं में ये हेड है। तो बेसिकली हम आज स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस, और अगर ऑडियंस में किसको भी क्वेश्चन है तो सच्चे दिल से आप क्वेश्चन पूछ लेना, मुझ, मुझ तक आपका क्वेश्चन आ जाएगा, मेरे पास वो पावर है। Can we have the lights in the audience also? नहीं तो लोग काफी निंद्रासन में आ जाएंगे।
यहाँ कम करो,
हेलो.
या thank you.
यहाँ कम करो।
हाँ thank you. Ashok भाई, ऑडियंस का एक क्वेश्चन है और थोड़ा हम इसको लाइट भी रखेंगे कि आप इतने फेमस है तो आपके बच्चे बहुत लकी है, उनको आपके वारसागत विल में कितने करोड़ों मिलेंगे?
करोड़ का तो मैं नहीं कह सकता हूं, लेकिन एक बात कह सकता हूं कि अच्छे संस्कार और कॉन्फिडेंस मिलेगा जिसके जरिए वो करोड़ों नहीं अब्जों प-, कमा सकेंगे।
भगवान। राइट, uh, मैं क्वेश्चन करूंगा ट्विंस विशाल और विरल आप दोनों से कि ये एक चैलेंज हो जाता है कि समझो हमारे फादर है या जो ग्रैंडफादर है वो ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड है, तो वो केओस में हम हमारी खुद की पहचान कैसे करें और हमारी खुद की आइडेंटिटी कैसे एस्टेब्लिश करें।
Right.
तो पहले विरल आपसे स्टार्ट करेंगे और फिर विशाल से। Mic please. Button या कूल।
I press तो, uh, जैसे, uh, प्रोफेसर मर्चेंट ने कहा था कि in a family run business चाहे एक पर्सन आउटसाइड वर्ल्ड के लिए चैंपियन या स्टार होता है, but when he is part of the family everybody is more और लेस इक्वल.
ओके,
डैड का personality is, uh, known in the social environment. हम लोग उनके स्टेप्स पे अभी भी चल रहे हैं And, uh, we are trying to gain that recognition. But, uh, अभी तो he's still there in the limelight, and we are trying to basically come up in through his shadows.
Okay Vishal भाई,
Uh, I think it is very difficult, to be very honest to you, that, uh, grandfather who was so, I think even, uh, dad भी वही बात करेंगे कि ग्रैंडफादर जो जितने सक्सेसफुल रहे उसका 10% भी, ये कहते हैं खुद उनके मुंह से कि द-, दस टका भी मुझ में आता है तो that will be a great achievement.
okay
अब इनके में भी, हमारे में भी वो दस टका आता है करके that will be a bigger achievement for us. I think because the times, uh, as rightly mentioned, that right now is probably one of the best eras that India is passing through.
ये
So हमको कुछ चीज़ें आसानी पे प्लेटर पे मिली है. One tenth of that, uh, benefit was not there during his time. One tenth of that benefit was not there during my grandfather's time.
Sure
So I think in those eras, the achievements what they have done and got the business to a particular level, and then हमको उस पे अभी capitalize करके बढ़ना है.
ji
So to come out of the shadows is not going to be that easy, but एक खुद की identity पहचान create करने के लिए आप जो business में जो success लाके पूरा group को help कर सकते हो, and it can also be maybe through some social causes that where you can contribute to, wherein not we as an individual come to limelight, but the business house, they, that comes into limelight.
sure okay Right right. तो विशाल ने जैसे कहा कि अगर हम जीतते हैं तो हम में हमारा खुद का आइडेंटिटी इंडिविजुअल भी आ जाता है। ये बहुत ही सुंदर पॉइंट है। Ashok सर, आपसे पूछना चाहेंगे एक क्वेश्चन कि आपने ऐसा क्या गाइडेंस दिया था विरल और विशाल को स्टार्टिंग में कि इंडिपेंडेंस दिया था कि आपको बिजनेस ही ज्वाइन करना है या खुद का करना है या जॉब भी करना है, क्या डिस्कशन हुआ था?
नहीं, हमारा जो मेरे ख्याल से ये लोग, अ, 13 या 14 साल के थे, 8वीं 9वीं में पढ़ते थे। एक दिन बुला के मैंने बिठाया इनको और कहा कि देखो अपना ये बिज़नेस है, आने वाले समय में ये और बढ़ सकता है, लेकिन आपको मैं चॉइस देता हूँ कि अपने बिजनेस में आना है तो you are most welcome, अगर नहीं आना है तो क्या बिजनेस करना चाहते हो अभी से डिसाइड करके उस पर फोकस करोगे तो जब भी पढ़ के निकलोगे तो उसके लिए मेंटली आप प्रिपेयर्ड हो जाओगे। और, अ, सौभाग्य से, अ, 15 दिन या 10 दिन के बाद हमारी दोबारा हम लोग बैठे, मैंने बोला क्या करना है, तो कहा कि अपने बिजनेस में आना है, अपने बिजनेस में आना है तो जुड़ जाओ। पहले वैकेशन में गोडाउन पे बैठा दिया उनको कि आटे पर चावल का भाव वहाँ से पता चले, क्योंकि बेस अगर मजबूत होगा तो इमारत कभी भी मजबूत हो सकती है। इसके लिए बेस में इनको आ, हर हर मतलब छोटे से छोटी चीज़ है ना ड्यूरिंग their education सिखाई गई।
नहीं, I think ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि जो ओनर का लड़का है वो सेठ का बेटा सेठ ना बने और ग्राउंड से स्टार्ट करे। तो विशाल, आपसे स्पेसिफिकली पूछा जाएगा कि ऐसा कौन सा आपने ग्राउंड एक्सपीरियंस किया या ऐसा आपने कौन सा डाउन लेवल वर्क किया जो आपको आज आप बहुत प्राउडली फील कर सकते हो कि टुडे you are worth और you feel you are capable.
तो just continuing by what dad mentioned is that हमको sorry sorry okay पिताजी ने जैसे बताया तो फिर हमको जब ऑप्शन दिया गया था एंड uh, इनके तरफ से एकदम खुला था कि भाई तुमको बिजनेस में नहीं आना है, कुछ खुद का चालू करना है, तुम्हारे पास ऑप्शन है।
Ji, Hindi, okay
प्रॉबेबली मैं विरल दोनों थोड़े एक्साइटेड हो गए थे सीइंग that business में ही कुछ अपॉर्चुनिटीज़ है करके, and that is why as he rightly said कि भाई स्कूल ख़त्म हो रही थी तब के टाइम पे, तो कॉलेज में ही अपॉर्चुनिटी थी because we scored good percentage that science का भी ऑप्शन था, but we decided to select commerce and then come into the particular business.
ji,
तो बिजनेस में आके भी जब उन्होंने बोला कि भाई पहले कहाँ पे, तो फिर ऑफिस वो कैबिन में नहीं बैठना है, गोडाउन जो है गोडाउन में जाओ, जो नंग आते हैं देखो कि भाई उस पर मार्का कैसे किया जाता है, बेसिस क्या रहता है ट्रांसपोर्टेशन का कि भाई अगर आपका माल सही जाना है तो नंग है जो उस पर मार्का मार के कैसे it has to be moved, then booking किसको किया जाता है, हमारे लोग वजन लेते हैं तो फिर वो वजन कैसे उठाते हैं, उसका नापतोल कैसे किया जाता है, कैश पे बैठते हो कैश पे कैसे कैसे लोग आते हैं, उसमें बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ रहते हैं, किसी के साथ लंबा जुड़े हैं, कोई नया कस्टमर है करके। So all the I think traits what we learn is is really helped us to understand कि भाई ग्राउंड लेवल पे क्या काम होता है, उन लोगों की भी क्या चैलेंजेस तकलीफें क्या आती है।
sure,
नहीं तो क्या होता है डायरेक्टली अगर हमको ऑफिस में बिठाया गया रहता तो हम तो खाली ऑर्डर फाड़ते रहते अभी कि भाई ये करना है वो करना है ये करना है वो करना है करके।
right,
But what has happened is because ground level से स्टार्ट किया है करके, and right now also what we do is that both of us also keep travelling for work, which helps us to understand कि भाई पैन इंडिया में क्या हो रहा है कि क्या हो रहा है, because नहीं तो बोर्ड रूम में अगर आप खाली बैठ के बातें करते रहेंगे तो वो तो खाली ड्राइंग रूम तक सीमित रह जाती है, बट लेकिन एक्चुअली उसको ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट करने में क्या दिक्कतें आ सकती हैं वो स्टार्टिंग से हमने सीखा है।
okay.
So that has help.
तो बहुत स्टार्ट से, ग्राउंड से स्टार्ट किया है। आपके लिए अ, मेरा विरल भाई सबसे फेवरेट क्वेश्चन कि इतना बड़ा फैमिली बिजनेस है और Ashok भाई समाज में, सोशल में इतने पॉपुलर है, कभी आपको ऐसे लगा कि प्रॉपर टाइम इन मेंटोरिंग या घर पे वो नहीं दे सके, क्योंकि ऐसे देखेंगे तो उनका एक्सटेंसिव ट्रैवलिंग होता है जीतो के लिए, केसीएफ के लिए, काफ़ी यूथ के वो मेंटोर है, मेरे खुद के भी पर्सनल मेंटोर है, तो कभी आपको ऐसे लगा कि नहीं ये एक एमिनेंट पर्सनैलिटी बन चुके हैं लेकिन इनका हमें प्रॉपर समय या अटेंशन नहीं मिल पाया या कुछ कमी रही?
नेवर।
अच्छा,
जैसे अगेन प्रोफेसर मर्चेंट ने कहा कि आदमी भले सोशल में या कोई भी फील्ड में जितना भी रहता है, but before everything he is a dad. वो पहले एक पिताजी है। अभी समाज के लिए, अपने बिजनेस के लिए इतना सारा कर रहे हैं, तो अपने बच्चों के लिए तो टाइम निकालेंगे ही।
Okay,
Even though he is travelling so much, इतना ट्रैवल करते हैं, तो तभी भी कभी हम लोग को उनके गाइडेंस की या सपोर्ट की ज़रूरत होती है, he is always there. In fact वो तो हम लोग को सामने से बोलते रहते हैं कि आपको कोई चीज़ के लिए बात करना है, डिस्कस करना है, ऑफिस में हो, ऑफिस में नहीं टाइम मिले तो घर में, वो अपना शेड्यूल हमारे शेड्यूल के हिसाब से एडजस्ट करके निकालते हैं ताकि वो हमारे साथ बैठ सके। Because इनका इंटेंशन सिर्फ ये नहीं होता कि वो हमको गाइडेंस दे, पर हम लोग मार्केट में या फील्ड पे जाते हैं, हमसे उनको क्या सीखने का मिलता है, his intention is that.
Very good. I think Ashok भाई के लिए एक स्पेशल राउंड ऑफ अप्लॉज कि पूरे दुनिया के लिए हम समय निकालते हैं, लेकिन हमारे बच्चे के लिए भी उन्होंने खुद के बच्चे के लिए खुद का शेड्यूल चेंज किया, मेंटोर किया। Ashok भाई, एक क्वेश्चन आपके लिए, मुझे आपके पर्सनल कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पता है। एक है कि आपने 60 के एज में अपने कंपनी का खुद का IT software और ईआरपी सॉफ्टवेयर डिजाइन किया, तो आपको लगता है एक yes one round of applause क्या एट the age of 60 अपने कंपनी, इतने बड़े कंपनी का ईआरपी सॉफ्टवेयर उन्होंने डिजाइन किया और उनको IT knowledge नहीं था, उन्होंने खुद ने सीखा। आपको लगता है जनरल ओवरऑल ये जनरेशन में लर्निंग का डिजायर और comfort zone versus your generation, ये गैप आपको लगता है ओवरऑल हमारे समाज में या इंडिया में आपको लगता है ये गैप है?
आ, कुछ हद तक आ, हमारे समाज में मुझे ज़्यादा लग रहा है कि एक मरतबा एमबीए या बीकॉम या जो भी डिग्री ले, ले ली, उसके बाद लोग है ना लर्निंग का बंद, बंद कर देते हैं। मेरा एडवांटेज क्या मुझे मिला कि मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं एसएससी पास था, तो ऑलवेज मेरे, मैं ढूंढता रहता हूँ कहाँ क्या सीखने मिलेगा, तो ये सीखते सीखते काफ़ी सीखने मिल गया।
आई थिंक बहुत ही सुंदर रिप्लाई है। इनफैक्ट आपको साइंस और स्टैटिस्टिक्स ये दिखाएगा कि जो आज के जनरेशन में ज़्यादा पढ़ता है उसकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी और स्ट्रीट स्मार्टनेस कम हो जाती है। तो ये एक बैलेंस हमें, अ, मेंटेन करना है। One of the last questions, uh, Vishal Viral, आपको क्या एडवाइस देना है बाकी लोगों को, स्पेशली वो यूथ को जो मिडल एज है, जिनका नेक्स्ट जनरेशन भी है और प्रीवियस जनरेशन भी है, तो what should they aspire? Family business एक राइट तरीका है, खुद का बिजनेस राइट तरीका है, जॉब करना चाहिए, आपके हिसाब से राइट एडवाइस क्या रहेगा? Will start with विशाल भाई।
I, I would say that, uh, अगर आपका बिजनेस है, for coming from the first point which I started, अभी के पीरियड में I think opportunities tremendous है। तो अगर आप में वो साहस एंड करेज है then you should definitely plunge into getting into your own business, क्योंकि आप नो मैटर अगर कहाँ पे भी जॉब करेंगे, अल्टीमेटली आप बड़े कंपनी में, जैसे परिमल सर ने बताया था कि गूगल में आप काम करोगे, वेरस अपने धंधे में भले आप जो भी कमाओगे लेकिन वहाँ पे आप एक्चुअली शो रन करोगे। और सीखने को तब मिलता है कि जब आप शो रन करते हो, क्योंकि वहाँ पे खाली आपको एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट या एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट, जैसे खाली फाइनेंस हो गया, सेल्स हो गया, ऑपरेशंस हो गया, IT हो गया, वो नहीं देखना पड़ता है, आपको सभी चीज़ें समझनी पड़ती हैं। प्लस अगर एल्डर्स की तरफ से मैं अगर कुछ कह सकूं कि भाई आपको ओपन रहना बहुत ज़रूरी है। All of you all have grown when I think आपके, आपके पास कुछ नहीं था, तो रिस्क टेकिंग एबिलिटी जो आपकी है वो प्लीज़ आपके बच्चों में वो कर्ब मत कीजिए, मतलब उनको भी वो एक्सपीरियंस करने दीजिए कि भाई रिस्क लेके नुकसान भी करना सीख, एक सीख रहती है करके। अगर हम एक्चुअली नुकसान नहीं, क्योंकि हर एक बिजनेस में हर एक जन ने कुछ ना कुछ नुकसान किया है, वो नुकसान से वो कुछ सीख के ही और आगे बढ़े हैं करके। तो I think नुकसान करना is very important, and उसके लिए I think to have an opportunity, तो आप आपके खुद के बिजनेस का ही फैलाव करने देखिए, रादर देन गेटिंग चैलेंज है, बहुत चैलेंजिंग सिचुएशंस है करके, टफ है, बट I think वो टफ सिचुएशंस में भी उभर के आना में एक खुद का मजा रहता है।
Perfect. Anything to add Viral भाई? Good. Anything to add Viral भाई? Any different perspective?
आ, मैं एक ये चा-, कहना चाहूँगा कि, आ, काफ़ी यूथ को अपने फैमिली बिजनेस के बारे में शायद इतना नॉलेज या जानकारी नहीं होगा, एक परसेप्शन शायद होगा बेस्ड ऑन सीइंग के फैमिली में फादर अंकल्स किस तरीके से काम कर रहे। सो, पहले तो डिस्कशन होना चाहिए विद इन द फैमिली, जहाँ बड़े छोटे को एटलीस्ट बिजनेस में क्या हो रहा है उनके फैमिली बिजनेस में उनकी जानकारी देनी चाहिए। उसके बाद the youth should be given an opportunity कि आके वो एक्चुअली एक्सपीरियंस करे कि फैमिली बिजनेस कैसे रन हो रहा है, कैसे चल रहा है। एंड बड़े को ये ओपन होना चाहिए कि अगर यंगस्टर्स से एडवाइस आती है तो वो एडवाइस को एक्सेप्ट करे, उस पर अमल करना या नहीं करना is a secondary thing, पर डाउनराइट उसको रिजेक्ट तो नहीं करना चाहिए।
Super, super. Audience से मेरा एक क्वेश्चन है, अपना समझो घर में बच्चा है, एट what as उसका सबकॉन्शियस माइंड डिसाइड कर लेता है कि वो लाइफ में क्या करना चाहता है?
और
किसको आंसर है? एट what as वो सबकॉन्शियस माइंड में डिसाइड कर लेता है कि मैं लाइफ में बिजनेस ज्वाइन करूंगा, जॉब करूंगा, खुद का आर एन डी करूंगा?
Okay, Ashok भाई, can you give the answer sir? It is right. Six to seven years आपके बच्चे डिसाइड कर लेते हैं क्या करना है। और मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, हमें हमारे घर के एनवायरनमेंट में पॉजिटिव रखना है। एक टिपिकल घर का एनवायरनमेंट, हस्बैंड आता है, वाइफ के सामने चिल्लाता है, बोलता है बिजनेस में जीएसटी આવી ગયું, रेरा આવી ગયું, पत्थारी फराई गई, वो लड़का फिर पथारी चेंज करेगा।
Uh, you will, you will be surprised.
या हाँ sorry Ji,
I think चार या पांच महीने हो गए हैं, मैं हर दिन रात को, my daughter is seven years old, I tell her what I have done, and I'll be, I'm amazed to see the type of questions that she asks me, you know.
Superb. मेरे हिसाब से आपके बच्चों का grooming starts at a young age. बच्चे आपके बोल नहीं लेकिन आपके एटीट्यूड, आपके बिहेवियर से ज़्यादा इंप्रेस होते हैं। आपके घर में पॉजिटिविटी रहेगा, कम्युनिकेशन और एटीट्यूड में पॉजिटिविटी रहेगा, तो आपका फैमिली बिजनेस में जीरो ऐड होते रहेंगे। Ashok भाई, last question to you, what advice would you like to give the youth of today in terms of joining family business और पैशन?
देखिए, फैमिली बिजनेस के बारे में मैं एक एक्सपीरियंस जो किया है वो शेयर करना चाहूँगा कि आमतौर पे देखा गया है कि पहले एक ज़माना था कि व्यापारी का लड़का व्यापारी करता था, आज नौकरी ढूंढने लगा है। क्यों? तो उसकी एक वजह मुझे जो मिली है वो ये है कि आम तौर पे जो बिजनेस की चैलेंजेस है, अपने धंधे को है ना घर में आके कंडम करते हैं लोग, तो उस टाइम से बच्चे के दिमाग में एक नेगेटिविटी पैदा हो जाती है। मैं तो एक ही कहूँगा कि सबसे पहले घर का माहौल ऐसा होना चाहिए कि अपना धंधा छोटा है या बड़ा है, लेकिन धंधा है जहाँ के हम राजा है। तो राजा का क्या फर्ज होता है? राजा का ये फर्ज होता है कि प्रजा कैसे सुखी रहे, और ये फर्ज रहता है कि अपने राज्य के बारे में कभी भी कमजोर बात नहीं करे। तो धंधा अपना जो है उसके बारे में कभी कमजोर बात नहीं करनी, और कमजोर बात करनी आप बंद करेंगे तो ऑटोमेटिक उसकी अच्छाइयाँ भी है ना सामने रखनी चाहिए घर में। मैं तो जब छोटा था तब से आज तक मैंने कभी अपने धंधे को कंडम नहीं किया। मतलब इसमें इतनी चैलेंजेस है, टफेस्ट बिजनेस है हमारा जो ट्रांसपोर्ट का है कि आज 600 650 ब्रांच है, जो हजार बारह सौ ड्राइवरों से है, लेकिन कभी ऐसा टेंशन नहीं होता है कि इसमें जो आता है सामने उसको स्वीकार करके उसका सॉल्यूशन करने का रहता है। तो यहाँ मैं ऑडियंस से यही कहना चाहता हूँ कि जो माँ बाप है या जो लड़के अभी यंग एज में नौकरी करने को सोच रहे हैं या नौकरी कर रहे हैं, वो गलती से नौकरी नहीं करो। गुलामी में आखिर गुलामी है। आज के कॉर्पोरेट वर्ल्ड में मैंने देखा है कि एक आदमी एक आदमी को दो आदमी का पगार मिलता है, तीन आदमी का काम ले लिया जाता है और कोल्हू के बैल की तरह उसको रगड़ा जाता है और कोल्हू के बैल की तरह रगड़ा जाता है, ठीक है, लेकिन इसकी वजह से मैंने काफ़ी रिसर्च किया तो उसमें फैमिली लाइफ भी डिस्टर्ब हो गई है। धंधे में क्या है कि अपने धंधे के राजा है, कभी कोई भी वजह हो, अपने को जाना है चले गए, नहीं जाना है नहीं जाना, ये पसंद कर सकते हैं। यहाँ कोई हमारा बॉस नहीं है, हम ही अपने बॉस है। और जहाँ तक जो पिछला आपने क्वेश्चन किया था विरल को कि मैं फैमिली को टाइम दे सकता हूँ या नहीं, तो मैं यहाँ ये बात शेयर करना चाहता हूँ।
जी, राइट,
मैंने बरसों से एक चीज़ मार्क की है कि फैमिली को आपकी ज़रूरत साल में हार्डली आठ से बारह टाइम पड़ती है कि जब भी मतलब उनको आप आपकी ज, आ, कमी महसूस होती है तो वो वैसा टाइम है, बारह दिन है, वो आप अगर एडजस्ट कर लेते हैं आपका फैमिली पूरी तरह से एडजस्ट हो जाता है।
रिक्वायरमेंट होती है जी। Super
और दूसरा बात कि बच्चों को या पोता पोती जो भी होए, कभी भी उनको अपना टाइम चाहिए, मना नहीं करना, बाकी सब प्रायोरिटी बाद में रखना बस।
सुपर, thank you Ashok भाई, thank you Viral, thank you Vishal for your time.
Thank you.
I would request एक जोरदार तालियां, उन्होंने इतने सुपर्ब इंसाइट्स दिए। No problem. I request Navneet family please to come for the setup.
Uh, before that, Bashish uncle, please.
Felicitation, yes please.
Uh, I would request Shri uh, Deepak Ji Bheda and Shri Mukesh Ji Savla, please come on the stage.
की परंपरा के हिसाब से
Uncle, ये हमारे तरफ से प्यार है हमारा, token of love.
नहीं है उसको दे दो, मैं नहीं ले।
Viral,
Audio Jungle. Audio Jungle.
perfect.